यहाँ स्क्रीन पर हमकोShow 5 का Science का English Medium का December का आस्सरा Αंशर दिख रहा है Hindi Medium वालों के लिए पहला से ही आचूक है वीडियो का डिस्क्रिप्चन चेक करिये और English Medium हो या Hindi Medium सारे subject assignment के आणसर आपको वीडियो के description में मिल जाएंगे तो आप वहाँ से easily check out कर सकते हैं पहला question इसमें क्या पूछता है कि electric circuit जो हमारे घर में होते हैं तो बहुत simple सा reason है कि क्यों connect होते हैं क्योंकि अगर एक parallel में अगर एक कोई by default कहीं circuit burn होता है तो वहाँ पे सारे नहीं रुखेंगे सिर्फ एक ही stop हो जायागा दूसरा इसमें क्या कि इसमें सबसे पहले सब आपस में independent रहेंगे और एक दूसरे को effect नहीं करेंगे और इसके बाद हर एक में जो potential difference रहेगा वो सेम रहेगा voltage supply सेम रहेगी इसके बाद आता है चार bulbs 40 watt के 5 hour के लिए daily जलते हैं और 2,60 watt के लिए ये question है simply तो यहाँ पर इस question का answer हम देखते हैं चलिए start करते हैं यहाँ पर question है इसका answer देखते हैं तो यहाँ पर सबसे पहले 4 watt वाले के लिए यहाँ पर देखिए निकाल लेंगे 4 watt वाले के लिए क्या है electrical energy जो consumed है 4 tube lights की 40 watt के हर एक है 5 घंटे अगर जलते हैं तो 4 into 40 into 5 into 30 और यहाँ पर आ जाएगा 24 kilowatt hour इसके बाद क्या है कि 60 watt वाले जो दो बल्ब है वो 6 घंटे पर दे चलते हैं तो यहाँ पर उनके लिए कितना जाएगा 21.6 kilowatt hour इसी तरह से 80 watt वाले 3 fans है 6 hour के लिए चलते हैं तो यहाँ पर उनके लिए कितना जाएगा 43.2 kilowatt hour तो consumed energy कितनी हो जाएगी एक मन्त में 88.8 kilowatt hour और हर एक kilowatt hour का 50 पैसे है तो 88.8 unit का हमने निकाल दिया तो 44.4 यह हमारा answer आ जाएगा simple है बहुत simple है और देखे important question के PDF आने वाले हैं यहाँ पे तो telegram group को आप जरूर join करिए आपके board exam के लिए बहुत important है और भले भी हमने यहाँ पे provide किया है और बहुत सारे बच्चों ने top 10 में भी rank किया है उनके interview भी यहाँ पे डाले गए है तो आप जरूर से देखिए एक बार और telegram group को join कर लेजी वीडियो के description में उसका link दे दिय अब देख यह चलिए दूसरे question पर आते हैं describe the alternating electric current generator on following point तो label diagram बना देंगे label diagram में हापे digital दिया गया है बहुत अच्छे से दिया गया है तो आप देख सकते हैं और इसके बाद principle तो यह किस पर based है तो AC generator works on the principle of Faraday law of electromagnetic induction Faraday law पे based है कि जब भी किसी coil को आप perpendicularly magnetic field के घुमाते हैं तो उसमें flux change होता है और जिससे उसके उसमें जो wire लगा हुआ है उसमें electric current flow होने लगता है तो बहुत simple है यहाँ पे भी region आपने देख लिया है दूसरे question का यह था तीसरा question यहाँ पे आता है तीसरा question क्या आता है write the function of the following hormones तो hormones का function हमको बताना है गिब्रेलीन है गिब्रेलीन का answer क्या है regulate various development process बहुत सारे process जो development वाले होते हैं उसको regulate करता है और क्या है including stem elongation germination dorminy flooring flooring development इसके बाद psychokinine है इसमें क्या होता है promote cell division cell division को यह promote करता है और thyrox gene है thyrox gene क्या करता है digestion heart and muscle function को development और maintenance और bones में यह काम करता है तो बहुत simple से answer आपको यहाँ पे दिये गया है और जो भी doubt है जो भी questions में आपको doubt होते हैं तो आप comment करके बताया करिए comment करके बताएंगे तो सारी चीज़े आपको यहाँ पे clear हो कि एक कमेंट के हैं पर reply किया जाता है जो भी problem आपको हो टेस्टेस्टोरोन है तो regulate bone mass fast fat distribution muscle mass and strength growth of bird and moses तो यहाँ पर देख सकते हैं simply बहुत अच्छे से answer दिया गया है और इसके बाद आता है यहाँ पर question number four question number four पूछता है what is jagot तो यहाँ पर लिखा जाएगा a jagot is a fertilized ovum the germ cells undergo meiosis to reach a haploid state as part of spermagenosis and cogenesis the sperm and the unfertilized ovum restates and chromosome set in the road jagot in a diploid state a jagot is the first diploid cell that is formed by the fusion of male and female gametes resulting in the formation of an embryo तो यहाँ पर आपको answer दे दिया गया है कि jagot क्या होता है उसका process क्या होता है सारी चीज है इसके बाद आता है draw a neat label diagram of female reproductive organs तो female reproductive organs का आपने यहाँ पर diagram लिखा गया है यूरेटर दे दिया एंडो मिरिटियम दे दिया फाइमरिया दे दिया अगिना सर्विक्स वावरी सब कुछ फिलोपियन ट्यूब सब कुछ आपको यहाँ पर दे दिया गया है तो बहुत सिंपल है बहुत सिंपल structure है आप देख सकते हैं इसके बाद आता है question number 5 is the plancetta essential for the child development in the uratis y to role of plants अपलीखेंगे exchange of water between mother and the forsters exchange of nutrients exchange of respiratory gases removal of nitrogenous waste from photos इसके बाद nitrogenous waste crosses the placentina and remove by mother's kidney antibodies also cross the placentina and provide immunity to the baby ऐसे देखिए आपको answers यहां पर दिये गए हैं इसके बाद पूछता है how many chromosomes in man's cell तो there are 23 pairs of chromosomes and 26 chromosomes in human cell तो आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से सारे answers दिये गए हैं चले देखते हैं आप इसके PDF को कैसे डाउनलोड कर रखते हैं Assignment के answer के PDF को डाउनलोड करने के लिए आपको Google पर जाके सर्च करना होगा cgbasisupport.in उसके बाद आपको इस website पर जाना होगा इसको नीचे स्क्रॉल करना होगा option दिखेगा आपको assignment 2021 उस पर क्लिक करके सभी subject assignment के answer के PDF आप easily डाउनलोड कर सकते हैं